किसान भाइयों, सादर नमस्कार। स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः आपके अपने चैनल Agri Sharad में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान में लगने वाली भयंकर बीमारी ब्लास्ट के बारे में। किसान भाइयों, यह एक फफूंद जनित बीमारी है जो आपके फसल में कई प्रकार से अटैक करता है, जैसे neck blast, collar blast, leaf blast, node blast, sheath blast. यदि हम नेक ब्लास्ट की बात करें तो बाली बनने की अवस्था में बाली गर्दन से टूटकर गिर जाती है। और कॉलर ब्लास्ट की बात करें तो सबसे ऊपरी पत्ती जहां से नोड इंटरनोड निकलता है वहां पर दिखाई पड़ता है। और अगर हम लीफ ब्लास्ट की बात करें तो इसका लक्षण सभी पत्तियों पर आँख के आकार का धब्बा दिखाई पड़ता है। और नोड ब्लास्ट की बात करें तो पौधे के गांठों पर दिखाई पड़ता है। और अगर हम सीथ ब्लास्ट की बात करें तो ये सबसे ऊपरी पत्ती पर दिखाई पड़ता है। किसान भाइयों, यदि हम इसकी रासायनिक नियंत्रण की बात करें तो आपको लेना है नेटिवो डेढ़ सौ ग्राम प्रति एकड़ और इसी के साथ यम पैंतालीस लेना है पाँच सौ ग्राम प्रति एकड़। किसान भाइयों, नेटिवो के टेक्निकल की बात करें तो नेटिवो में पाया जाता है टेबुकोनाजोल पचास प्रतिशत प्लस ट्राईफ्लॉक्सी स्टॉर्बिन पच्चीस प्रतिशत डब्ल्यू डी फॉर्म में। नेटिवो एक सिस्टमिक फंजीसाइड है और यम पैंतालीस एक कॉन्टैक्ट फंजीसाइड है। दोनों का ढाई सौ से तीन सौ लीटर पानी में घोल बनाकर स्प्रे कर दें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर आपके फसल में नहीं लगी है ये बीमारी तो नहीं लगेगी, यदि लगी भी है तो बहुत जल्दी कंट्रोल हो जाएगा। किसान भाइयों, आपको ये देखते रहना है कि यदि आपके फसल में ये बीमारी के लक्षण दिख रहे हैं तो आप तत्काल इसका नियंत्रण करें, स्प्रे करें। जो मैंने टेक्निकल बताया है, ये बीमारी बहुत ही भयंकर है, काफ़ी नुकसान देखने को मिलता है।